हाल ही में साल 2022 से लेकर 2023 के बीच कांग्रेस पार्टी के द्वारा भारत जोड़ो यात्रा निकाली गई थी, जिसका असर कई राज्यों में देखा भी गया तो कई राज्यों में भारत जोड़ो यात्रा विफल भी रही। आपको बता दें कि भारत जोड़ो यात्रा दक्षिण से उत्तर की ओर की गई थी, लेकिन अब कांग्रेस पार्टी के द्वारा लोकसभा चुनावों से पहले एक नया जाल फेंक दिया गया है। जी हां, आपको बता दें कि इस बार राज्यों को जीतने के लिए कांग्रेस पार्टी पूरब से लेकर पश्चिम की ओर एक यात्रा करने वाली है और इस यात्रा को उसने नाम दिया है भारत न्याय यात्रा। आज हम आपको भारत न्याय यात्रा के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं, लेकिन इससे पहले आप हमारी इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल Mojo Patrakar को, जिससे आपको और भी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। नमस्कार, स्वागत है आपका Mojo Patrakar में, मैं हूं आपके साथ उद्देश्य मंगल। आपको बता दें कि भारत जोड़ो यात्रा के बाद अब राहुल गांधी मणिपुर से मुंबई तक भारत न्याय यात्रा निकालने की तैयारी में है। आगामी 14 जनवरी से कांग्रेस पार्टी की भारत न्याय यात्रा शुरू होगी। राहुल गांधी मणिपुर से मुंबई तक जाएंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक कांग्रेस के इस आयोजन में पार्टी आला कमान के अलावा प्रदेश कांग्रेस के तमाम नेता भी शिरकत करेंगे। पार्टी के कार्यक्रम से जुड़ी रिपोर्ट्स के मुताबिक राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा की तर्ज पर ही जनसंपर्क की नई कवायद करने जा रहे हैं। पूर्वोत्तर भारतीय प्रदेश मणिपुर से 14 जनवरी को शुरू होने वाली यात्रा 20 मार्च को खत्म होगी। कांग्रेस महासचिव के सी वेणुगोपाल ने बताया कि यात्रा के दौरान युवाओं, महिलाओं और हाशिए पर मौजूद लोगों से बातचीत करने का प्रयास किया जाएगा। उन्होंने कहा कि कई प्रदेशों से गुजरी इससे पहले जो भारत जोड़ो यात्रा थी, उसके बाद राहुल गांधी और कांग्रेस के पास एक बड़ा अनुभव आ चुका है। यही नहीं, वेणुगोपाल ने कहा कि भारत न्याय यात्रा बासठ सौ किलोमीटर की दूरी तय करेगी। मणिपुर से शुरुआत के बाद कांग्रेस नेता नागालैंड, असम, मेघालय, पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड, ओडिशा, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश और गुजरात के कुछ हिस्सों में भी जाएंगे। सबसे अंत में भारत न्याय यात्रा महाराष्ट्र पहुंचेगी। मुंबई में 20 मार्च को यात्रा का समापन होगा। बता दें कि बीते 21 दिसंबर को कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक हुई थी। इसमें सर्वसम्मति से 14 जनवरी से मणिपुर से मुंबई तक भारत न्याय यात्रा आयोजित करने का फैसला लिया गया। समिति ने स्वीकार किया कि राहुल गांधी को पूर्व से पश्चिम तक जाने वाली इस यात्रा की शुरुआत मणिपुर से ही करनी चाहिए। राहुल गांधी भी समिति में बनी आम सहमति पर राजी हो गए। पैंसठ दिनों तक चलने वाली इस यात्रा के दौरान राहुल और अन्य कांग्रेस नेता 14 राज्यों और लगभग पिचासी जिलों से गुजरेंगे। भारत जोड़ो यात्रा के विपरीत इस बार बस से बासठ सौ किलोमीटर का सफर तय किया जाएगा। कांग्रेस महासचिव वेणुगोपाल के मुताबिक बस यात्रा के दौरान आम लोगों को बड़ी संख्या में राहुल से मिलने का मौका मिलेगा। उन्होंने कहा कि पूरे सफर के दौरान समय-समय पर थोड़ी दूरी तक पदयात्रा की योजना भी बनाई जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले राहुल गांधी ने पिछले साल 6 सितंबर को कन्याकुमारी से भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत की थी। डेढ़ सौ दिन में 4500 किलोमीटर से अधिक की पदयात्रा के दौरान व्यापक जनसंपर्क अभियान हुआ था। सोशल मीडिया पर भी भारत जोड़ो यात्रा बेहद चर्चित रही थी। सफलता से उत्साहित कांग्रेस पार्टी के नेता राहुल से एक और यात्रा शुरू करने का अनुरोध कर रहे थे, जिसके बाद मणिपुर से यात्रा की शुरुआत को कांग्रेस का सियासी निशाना भी माना जा रहा है। बता दें कि इसी साल मई महीने में हिंसक घटनाओं और जातीय टकराव के कारण मणिपुर लगातार सुर्खियों में रहा था। संवेदनशील हालात को देखते हुए खुद गृह मंत्री अमित शाह को मणिपुर दौरा करना पड़ा था। कुकी और मैतई समुदाय के टकराव और हिंसा के दौरान महिलाओं की नग्न परेड जैसी शर्मनाक घटनाएं भी वहां पर हुई थी। इस मुद्दे पर संसद में भी हंगामा हुआ था। यानी सीधी सी बात यह है कि कांग्रेस अब लोकसभा चुनावों को साधने के लिए एक नई यात्रा लेकर आई है, जिसे भारत न्याय यात्रा का नाम दिया जा रहा है। क्या आपको लगता है कि भारत न्याय यात्रा अब कांग्रेस को लोकसभा में जीत दिला पाएगी? लोकसभा चुनावों में क्या वो पूरा दमखम दिला पाएगी? आपको क्या लगता है? अपना जवाब हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। बने रहिए Mojo Patrakar के साथ। नमस्कार।